मलाकी तीन अध्याय सात से दस पद। अपने पुरखाओं के दिनों से तुम लोग मेरी विधियों से हटते आए हो और उनका पालन नहीं करते। तुम मेरी ओर फिरो, तब मैं भी तुम्हारी ओर फिरूँगा। सेनाओं की यहोवा का यही वचन है। परंतु तुम पूछते हो कि हम किस बात में फिरें? क्या मनुष्य परमेश्वर को धोखा दे सकता है? देखो तुम मुझको धोखा देते हो और तो भी पूछते हो कि हमने किस बात में तुझे लूटा है। दशमांश और उठाने की भेंटों में तुम पर भारी शाप पड़ा है, क्योंकि तुम मुझे लूटते हो, वरन सारी जाति ऐसा करती हैं। सारे दशमांश भंडार में ले आओ कि मेरे भवन में भोजन वस्तु रहें। और सेनाओं का यहोवा यह कहता है कि ऐसा करके मुझे परखो कि मैं आकाश के झरोखे तुम्हारे लिए खोलकर तुम्हारे ऊपर अपरंपार आशीष की वर्षा करता हूं कि नहीं। पिछले सत्र को मैं जारी रखते हुए आपको विस्तार पूर्वक बताऊंगा कि उचित दशमांश कैसे दिया जाता है। पांचवा, उचित दशमांश देना यह है कि हमें अतिरिक्त आमदनी का दशमांश देना है जो नियमित आमदनी नहीं है। प्रेमी परमेश्वर हृदय को देखता है। इस तरह के मामले में वो तुरंत दशमांश नहीं दे पाते, इसलिए परमेश्वर उनके धन्यवादी हृदय और दशमांश देने की इच्छा के हृदय को ग्रहण करेगा। हमें दशमांश देने में जो परमेश्वर से संबंध रखता है विश्वास के कार्य को प्रकट करना चाहिए, क्योंकि हम विश्वास करते हैं कि हमें सब कुछ परमेश्वर के अनुग्रह से मिलता है। छठवां, दशमांश देना यह है कि हम कम से कम महीने में एक बार दशमांश दें। सातवां, दशमांश देना अपने सभी खर्चों से पहले दशमांश को निकालना और अलग करना है। कुछ विशेष मामलों में हम थोड़ा सा देरी से दे सकते हैं, लेकिन आधारित तौर पर हमें दशमांश हमारी आमदनी से देना चाहिए, इसीलिए कि आप परमेश्वर को सम्पूर्ण दशमांश देने में मदद प्राप्त कर सकें, क्योंकि परमेश्वर हमें कहता है कि हम सम्पूर्ण दशमांश दें। इसलिए मैं विस्तृत जानकारी के साथ आपको बता रहा हूं कि सम्पूर्ण दशमांश कैसे दिया जाता है। मुझे आशा है कि आप इसका विश्वास के साथ अभ्यास करेंगे और जीवित परमेश्वर के कार्यों का अनुभव करेंगे।
Dear brothers and sisters in Christ,
मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों और जीसीएन देखने वाले श्रोताओं,
series of the Whole Tithe and Offerings.
संपूर्ण दशमांश और भेंटों के ऊपर यह चौथा सत्र है। याकूब जो विश्वास का पूर्वज था, वो खाली हाथ अपने घर को छोड़कर चला गया, लेकिन 20 सालों बाद जब वह घर को लौटा तो वह बहुत अमीर बन चुका था। जब वह घर से निकला उस समय वह अपने भाई एसाव से बचकर भाग रहा था, जो उसे मारने की कोशिश कर रहा था, लेकिन रास्ते में वह थक गया। पत्थर का तकिया बनाकर वह सो गया और सपने में उसने परमेश्वर के एक दूत को देखा।
और जब वह उठा तो उसने वहाँ पर एक बेदी बनाई और परमेश्वर के सामने वाचा बांधी। उत्पत्ति 28 अध्याय 20 से 22 पद में लिखा है, और याकूब ने यह मन्नत मानी कि यदि परमेश्वर मेरे संग रहकर इस यात्रा में मेरी रक्षा करें और मुझे खाने के लिए रोटी और पहनने के लिए कपड़ा दे और मैं अपने पिता के घर में कुशल क्षेम से लौट आऊँ, तो यहोवा मेरा परमेश्वर ठहरेगा। और यह पत्थर जिसका मैंने खंभा खड़ा किया है परमेश्वर का भवन ठहरेगा, और जो कुछ तू मुझे दे उसका दशमांश मैं अवश्य ही तुझे दिया करूँगा।
Surely give a tenth to you.
याकूब ने परमेश्वर की खोज संपन्नता के लिए और सुरक्षा के लिए की, लेकिन उसने इसे बिना शर्त के नहीं मांगा। उसने मन्नत मानी कि वह वापस तमाम उन बातों का दशमांश देगा जो उसे मिलेगा। उसने ऐसा इसलिए किया क्योंकि उसने विश्वास किया कि केवल परमेश्वर ही आशीष देता है, और वह इस आत्मिक नियम को भी जानता था कि जो कुछ वह बोएगा वही काटेगा। मुझे आशा है कि आप सब के सब याकूब के समान बुद्धिमान व्यक्ति बनेंगे।
In difficult situation,
यहाँ तक कि मुश्किलों में भी हम समस्याओं का समाधान कर सकते हैं, आशीषें पा सकते हैं, यदि हम परमेश्वर को स्वीकारें और उसके वचन पर विश्वास करें।
I will continue from the
पिछले सत्र को जारी रखते हुए मैं विस्तार पूर्वक आपको बताऊँगा कि किस तरह से उचित और सम्पूर्ण दशमांश दिया जाता है। मैं प्रभु के नाम से प्रार्थना करता हूं कि आप अद्भुत आशीषें प्राप्त करें याकूब के समान। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, संक्षिप्त अवलोकन के अनुसार सम्पूर्ण दशमांश देने के लिए सबसे पहले हमें अपनी पूरी आमदनी का दशमांश गिनना है और दूसरा, हमें अपनी दूसरी भेंटों से दशमांश को अलग करना है। तीसरा, हमें दशमांश उस कलीसिया में देना है जहां से हमें आत्मिक रोटी मिलती है। चौथा, हमें दशमांश प्रत्येक के व्यक्तिगत नाम पर देना है। मैंने इन चार पहलुओं के बारे में पिछले सत्र में आपको बताया था। सम्पूर्ण दशमांश देने के लिए जो पांचवा पहलू है वो यह है कि हमें अतिरिक्त आमदनी से भी दशमांश देना है जो नियमित नहीं होती। कुछ लोग कहते हैं कि उनके पास काम नहीं है, उनके पास कोई आमदनी नहीं है दशमांश देने के लिए, लेकिन तो भी ऐसा कोई नहीं है जिसके पास कोई दशमांश ना हो देने के लिए, क्योंकि उन्हें खाने के लिए कुछ मिलता है, पहनने के लिए कपड़े मिलते हैं और आने जाने का खर्चा मिलता है। इस तरह से लोग अपने रोजमर्रा के जीवन को बिताते हैं। उदाहरण के लिए मान लीजिए पति विश्वासी नहीं है, पत्नी एक गृहिणी है। इस मामले में पत्नी को अपने पति से खर्चा मिलता है।
Such a case
यहाँ तक कि ऐसे मामले में भी हम ये नहीं कह सकते कि उसकी कोई आमदनी नहीं है।
has no income.
उस खर्चे में से ऐसा भी एक खर्चा होता है जिस खर्चे को वो अपने लिए इस्तेमाल करती हैं। यदि वह लंच या डिनर के लिए अपने दोस्तों से मिलती हैं या फिर फुर्सत के समय में अगर वो कुछ खर्चा करती हैं तो वह उसका अपना खर्चा होता है, अपनी आमदनी होती है। इसलिए उसे उस हिस्से को अपनी आमदनी माननी है और उसे दशमांश देना है। लेकिन अगर पति और पत्नी दोनों ही विश्वासी हैं तो पति पहले से ही दशमांश निकाल देता है और उससे बाकी बचा हुआ खर्चे के लिए देता है। इस मामले में पत्नी को फिर से दशमांश नहीं देना है क्योंकि पति पहले से दे चुका है।
क्योंकि परिवार का मुखिया वो पूरे परिवार को सहायता देता है, इसीलिए वह केवल पति की आमदनी से ही दशमांश दे सकते हैं। परंतु परिवार के निर्वाह खर्चों पर खर्चा करने के बाद पत्नी अपने नाम से भी दशमांश दे सकती है। उस पैसे का जिसका इस्तेमाल वह अपने लिए करती है, व्यक्तिगत रूप से करती हैं।
Does this looking forward
यदि वह ऐसा आशीषों को विश्वास के साथ प्राप्त करने की इच्छा से करती हैं तो यह उसके विश्वास के अनुसार होगा। छोटे बच्चों को भी अपना दशमांश देना चाहिए। उन्हें जेब खर्चा मिलता है अपने माता पिता से या रिश्तेदारों से, या कोई उन्हें गिफ्ट मिल सकते हैं अपने दोस्तों से। परंतु यदि उन्हें कोई पैसा फीस के लिए मिलता है या स्कूल की चीज़ों के लिए मिलता है तो इस पैसे का विशेष उद्देश्य होता है, इसलिए उसे उनकी आमदनी नहीं माना जाता।
if they take away
यदि यह इसमें से दशमांश निकालें तो वह फीस नहीं दे पाएँगे या आवश्यक चीज़ों को नहीं खरीद पाएँगे, इसीलिए उन्हें इसमें से दशमांश नहीं देना है।
in the cases of
बहुत छोटे बच्चों के मामले में जो दशमांश स्वयं से नहीं दे पाते हैं माता पिता को उनके लिए दशमांश देना चाहिए। यहाँ तक कि छोटा बच्चा, उसकी भी आमदनी होती है, जैसे कि दोस्तों से या रिश्तेदारों से या माता पिता से जेब खर्चा, या फिर जब वह सौ दिन के हो जाते हैं या फिर उनका जन्मदिन मनाया जाता है तो माता पिता उन्हें उपहार देते हैं।
can give children's name
माता पिता बच्चे के नाम से इस तरह की आमदनी के लिए भी दशमांश दे सकते हैं। इस तरह की आमदनी माता पिता की आमदनी नहीं है, वरन बच्चों की आमदनी है।
cases as the following.
कुछ और भी मामले हैं, जैसे कि मान लीजिए एक छोटे बच्चे को बहुत ही महँगा उपहार मिला किसी दोस्त के द्वारा या किसी सामाजिक कार्यकर्ता के द्वारा, जैसे कि पियानो है या कंप्यूटर है। एक छोटा बच्चा, उसके पास इस तरह की कोई आमदनी नहीं होती, इसलिए उनके लिए दशमांश देना मुश्किल हो जाता है। इस तरह के मामले में माता पिता उन तोहफों की सामान्य बाजारी कीमत को पता कर सकते हैं और बच्चे के नाम से दशमांश दे सकते हैं। तो फिर यह उसी के समान माना जाएगा कि बच्चे ने उन उपहार के लिए दशमांश दिया है। परंतु हो सकता है कि माता पिता सक्षम ना हो दशमांश देने के लिए, क्योंकि वह उपहार महँगा है। या फिर कुछ ऐसे मामले भी होते हैं जहाँ बच्चे विश्वासी है लेकिन माता पिता अविश्वासी है, इसलिए बच्चे स्वयं से दशमांश नहीं दे पाते। इस तरह के मामले में क्या परमेश्वर ये कहेगा कि बच्चे ने उचित दशमांश नहीं दिया? यदि बच्चे परमेश्वर को धन्यवाद दें उन बातों के लिए जो कुछ उन्हें मिला है और इच्छा हो कि जब वो बड़े हो जाएँगे तो दशमांश देंगे, तो परमेश्वर उनके हृदयों को ग्रहण करेंगे। और साथ ही बहुत बार चर्च के सदस्य स्कॉलरशिप के दशमांश के बारे में मुझसे पूछते हैं। आइए मैं संक्षिप्त तौर पर इसके बारे में आपको बताता हूँ। यदि आपके बच्चे को स्कॉलरशिप मिलता है तो आप अपने बच्चे के नाम से दशमांश दे सकते हैं। साथ ही अगर माता पिता अपने बच्चों की फीस देते हैं तो फिर आप माता पिता के नाम से ट्यूशन फीस के दशमांश को दे सकते हैं। आमतौर पर दो तरह की स्कॉलरशिप होती है। पहला तो यह है जिसमें आपकी फीस का कुछ हिस्सा माफ हो जाता है, या फिर दूसरा यह है कि आपको कैश के तौर पर गिफ्ट मिलता है जो आपके ट्यूशन की फीस के बराबर होता है या ज़्यादा भी हो सकता है। आमतौर पर आपको दोनों तरह की स्कॉलरशिप के लिए दशमांश देना है।
अगर आपको ट्यूशन फ़ीस का कुछ हिस्सा माफ़ हो जाता है तो वह कैश के तौर में आमदनी नहीं है, लेकिन तो भी यह आमदनी है, क्योंकि अब आपको वो नहीं देना है जो आपको देना था। इसीलिए ट्यूशन फ़ीस में जो छूट आपको मिली है, उसकी धनराशि के अनुसार आप दशमांश दे सकते हैं। स्कॉलरशिप के साथ भी ऐसा ही है जो आपको कैश में मिलता है। कभी कभार विद्यार्थी वो आर्थिक मुश्किल में होते हैं। यदि उन्हें उनकी फ़ीस में छूट मिले या कैश मिले जिसकी धनराशि ट्यूशन फ़ीस के बराबर हो तो उनके लिए उसमें दशमांश देना मुश्किल हो सकता है। तो फिर उन्हें क्या करना चाहिए? यदि वो उसमें से दशमांश देंगे तो वो स्कूल नहीं जा पाएँगे। इसीलिए क्या उन्हें तो भी दशमांश देना पड़ेगा? वो पढ़ाई करना नहीं रोक सकते हैं, इसीलिए इस मामले में उनके लिए यह ठीक है कि वो बाद में दशमांश दें। वो पैसा बचा सकते हैं और बाद में दशमांश दे सकते हैं, या फिर अगर वह सचमुच बड़ी धनराशि है तो फिर वो जब नौकरी मिल जाए, वो पास हो जाए तो वह अपनी आमदनी से उसका दशमांश दे सकते हैं। प्रेमी परमेश्वर हृदय को देखता है। इस तरह के मामले में वो तुरंत दशमांश नहीं दे सकते हैं, इसलिए परमेश्वर उनके धन्यवादी हृदय को और इच्छा भरे हृदय को कि दशमांश देना चाहते हैं, ग्रहण करता है। या फिर माता पिता बच्चों की ओर से दशमांश दे सकते हैं। और साथ ही यदि वह धन्यवाद के साथ प्रेम और विश्वास के साथ विनती करें तो परमेश्वर उनके लिए मार्ग खोलेगा कि वो दशमांश दे सकें। आखिरकार सबसे महत्वपूर्ण चीज़ विश्वास है। हमारे पास विश्वास के कार्य होने चाहिए दशमांश देने के लिए जो परमेश्वर से संबंध रखता है। और यह विश्वास कि सब कुछ जो हमें मिलता है परमेश्वर के अनुग्रह से मिलता है। इसीलिए यदि हम सक्षम हैं दशमांश देने के लिए उसी वक्त तो हमें टाल नहीं देना चाहिए, यह सोचते हुए कि हम बाद में दे देंगे जब हमारी स्थिति आर्थिक रूप से बेहतर हो जाएगी। सब मामलों में ऐसा ही है। हम नहीं जानते कि परमेश्वर हमारी आत्मा को कब बुलाएगा और दशमांश देना इसका नाता सीधा उधार से है। यदि हम ना दें, यद्यपि हम देने में सक्षम हैं, तो फिर हम कैसे निश्चित हो पाएँगे अपने उद्धार के विषय में? आप उद्धार विश्वास के द्वारा पाते हैं और परमेश्वर दशमांश के बारे में पुराने नियम में बहुत से bible के बहुत से हिस्सों में बताता है, विशेष तौर पर पुराने नियम में। और परमेश्वर bible में प्रतिज्ञा करता है बहुत बार कि वह आशीष देगा, लेकिन लोग दशमांश नहीं देते क्योंकि वो विश्वास नहीं करते। तो हम कह सकते हैं कि वो विश्वास नहीं करते हैं bible के इस हिस्से पर और bible के उस हिस्से पर विश्वास करते हैं। मेरा मतलब है, क्या हम कह सकते हैं कि वो bible के इस हिस्से पर विश्वास करते हैं लेकिन उस हिस्से पर विश्वास नहीं करते? वो bible के वचन पर विश्वास नहीं करते, क्योंकि वो इस तरह से विश्वास नहीं करते तो वो उद्धार नहीं पा सकते। वो विश्वास नहीं करते जब परमेश्वर कहता है कि वो आशीष देगा, तो फिर वो क्या विश्वास करेंगे? वो पालन नहीं करते, यद्यपि यह परमेश्वर का आदेश है जो सेनाओं का यहोवा है। मैं ये संदेश इसीलिए दे रहा हूँ ताकि आप आशीष पाएं। मैं आपको बता रहा हूँ कि आप क्यों आशीष नहीं पाते। मैं आपको बता रहा हूँ कि क्यों बीमारियाँ आपके ऊपर आती है, क्यों आप सुरक्षा में नहीं हैं। मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि कैसे कैसे आप उद्धार पाएंगे। जो कोई परमेश्वर पर विश्वास करता है वो आशीषें पाएगा। लेकिन क्या कारण है कि वो नहीं आशीषें पाते? क्योंकि वह एक अच्छा मसीह जीवन नहीं जीते हैं।
मैं साफ तौर पर आपको बता रहा हूँ कि कैसे बचाए जा सकते हैं। बीमारियों के विषय में क्या है? जब परमेश्वर आपको आशीष देता है तो आपका पैसा वो बर्बाद नहीं होना चाहिए। लेकिन जब आप बीमार होते हैं तो आपको हॉस्पिटल जाना पड़ता है, आपको वहाँ पर बिल अदा करना पड़ता है, क्या नहीं करना पड़ता? इसलिए आपका पैसा बर्बाद हो जाता है। लेकिन जब आप संपूर्ण दशमांश देते हैं तो आप सुरक्षा में रहेंगे विपत्तियों से। मैं आपको बता रहा हूँ कि दशमांश का लेना देना आपके उद्धार से है। यदि आप दशमांश ना दें तो कैसे निश्चित हो पाएँगे अपने उद्धार के विषय में आप? यह प्रमाणित करता है कि आपके पास विश्वास नहीं है, आप परमेश्वर के वचन पर विश्वास नहीं करते। मैंने कहा कि वो जो नए विश्वासी होते हैं या फिर वो जो पहले और दूसरे विश्वास के स्तर पर है, उनका इससे कोई ज़्यादा लेना देना नहीं है, क्योंकि उनके पास अभी विश्वास नहीं है। और जब वो उद्धार पाते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा या तो वो स्वर्ग लोक जाते हैं या पहले स्वर्ग के राज्य में। और साथ ही दुर्घटनाएँ, बीमारियाँ या व्यक्तिगत मुश्किलें वो हमारे ऊपर आ सकती हैं शत्रु, दुष्ट और शैतान के दोष लगाने के द्वारा।
Well, a husband and wife came.
एक पति पत्नी मेरे पास आए।
Husband greeted me.
वो पति, उसने मुझे प्रणाम किया और उसने कहा कि उसका व्यापार अच्छे से चल रहा है। हालाँकि वह एक ऐसा व्यक्ति था जो मुझे इस तरह से प्रणाम नहीं करता था। वो एक चाइनीज़ रेस्टोरेंट चलाता है। पहले उसके चेहरे पर कोई खुशी नहीं दिखती थी क्योंकि उसका रेस्टोरेंट अच्छी स्थिति में नहीं था, अच्छा नहीं चल रहा था और उसकी पत्नी हमेशा पवित्र आत्मा से भरी रहती थी।
His wife was old. But then, you know, he
और फिर वो मेरे पास आया, उसने मुझे प्रणाम किया और कहा कि उसका व्यापार अच्छे से चल रहा है।
the husband
वो पति और पत्नी वो साथ मिलकर बातचीत करते हैं।
discussed together whole tithes and
और जब उन्होंने संपूर्ण दशमांश और भेंटों के बारे में संदेश को सुना तो उन्होंने निर्णय लिया कि वो सम्पूर्ण दशमांश देंगे और देना शुरू किया। और फिर उसका व्यवसाय अच्छे से चलना शुरू हो गया और अभी भी अच्छे से चल रहा है।
I asked him
मैंने उनसे पूछा
how much
कि एक दिन में वह कितना कमाता है, और उसने कहा कि अब यह 45% के करीब है। और मैंने पूछा कि दूसरे जो इस तरह के चाइनीज़ रेस्टोरेंट चलाते हैं, मैंने उनसे भी पूछा और फिर मैं अनुमान लगा पाया कि इस तरह के रेस्टोरेंट से वो कितना कमाते हैं। आमतौर पर 50% जो उनकी कमाई होती है वो खर्चा होता है और इस प्रकार से उसकी रोज़मर्रा की जो कमाई है वो 20 से 25% है। वो चाइना से है
and 20
और 20% कमाई चाइना में एक अध्यापक की आमदनी के बराबर है।
he is learning, I mean, he is earning
वो इतना कमा रहा है जो चाइना में एक अध्यापक की कमाई होती है।
he is receiving blessings.
वो आशीषें प्राप्त कर रहा है संपूर्ण दशमांश और भेंटों को सुनने के बाद और फिर संपूर्ण दशमांश देने के बाद इस तरह की आशीषें वो प्राप्त कर रहा है।
आप दशमांश नहीं दे सकते क्योंकि आपके पास कुछ नहीं है। नहीं, ऐसा नहीं है। आपको देना चाहिए ताकि आप आशीषें प्राप्त कर सकें। क्या आपको नहीं देना चाहिए कि आप कर्ज में हो? नहीं, आपको देना चाहिए कि आप कर्ज चुका सकें। परमेश्वर कहता है दशमांश परमेश्वर का है। आप कैसे परमेश्वर को लूट सकते हैं? और ऐसा करने के द्वारा आप कैसे परमेश्वर से आशीषों की अपेक्षा कर सकते हैं? सोना चांदी परमेश्वर का है। परमेश्वर ने सब कुछ रचा है, इसीलिए सब कुछ परमेश्वर का है। क्या आपको लगता नहीं कि परमेश्वर आपको कुछ भी दे सकता है, बशर्ते कि यदि आप केवल परमेश्वर को प्रसन्न करें और उसके वचनानुसार जिएं। इस तरह के मार्गों के द्वारा, जैसे कि यह है, परमेश्वर हमें योग्य बनाता है कि हम एक अगला बेहतर विकल्प हमारे प्राण के उद्धार के लिए पाएं। वो हमें अपनी दया दिखा रहा है ताकि हम पाप की दीवार उस दशमांश की वजह से खड़ा ना करें। परमेश्वर प्रत्येक के अंदरूनी हृदय को जानता है, इसीलिए मुझे आशा है कि आप परमेश्वर को संपूर्ण दशमांश परमेश्वर के प्रति आदर और सम्मान के साथ देंगे। मसीह में प्रिय भाई और बहनों, दशमांश को देने का छठवां पहलू यह है कि हमें महीने में कम से कम एक बार दशमांश देना चाहिए। कुछ लोग दशमांश केवल एक या दो बार देते हैं साल भर में। इस मामले में ऐसा हो सकता है कि वो सम्पूर्ण दशमांश ना दे सकें। परमेश्वर हमें रोजमर्रा की चीजों को देता है,
So we should determine our
इसलिए हमें अपने दशमांश को कम से कम महीने में एक बार देना चाहिए ताकि हम सम्पूर्ण दशमांश दे सके। हालाँकि यह अच्छा होगा कि अगर हम दशमांश जब कभी आमदनी मिले दें या फिर महीने में एक बार से ज़्यादा दें, यदि आमदनी महीने में एक बार से ज़्यादा मिलती है। हालाँकि कुछ ऐसे भी मामले होते हैं, उदाहरण के लिए गाँव में हो सकता है किसानों को उनकी आमदनी केवल तभी मिले जब वो फसल की कटनी करें और उस फसल को बेचें। इस मामले में उनके लिए मुश्किल हो सकता है कि हर महीने वह दशमांश दें और साथ ही कुछ लोगों की आमदनी नियमित नहीं होती है। उनकी आमदनी केवल तभी होती है जब काम होता है। इस तरह के मामलों में या तो वो कुछ महीनों बाद या साल में एक बार ही दे पाते हैं। इस तरह के कुछ मामलों को छोड़ हमें दशमांश कम से कम महीने में एक बार देना चाहिए। कुछ मुझसे पूछते हैं कि क्या ये ठीक होगा कि हम दशमांश हर सप्ताह दें? हाँ, बिल्कुल ये ठीक है, परंतु यह थोड़ा बहुत अक्सर हो गया है कि नहीं? आपको लंच दिया जाता है, डिनर दिया जाता है और आपको उपहार मिलते हैं, तो फिर आपको इन तमाम चीज़ों को गिनना चाहिए और दशमांश देना चाहिए। लेकिन महीने भर के लिए आपने दशमांश को अलग कर दिया जब कभी भी ऐसा होता है, और आपने उसे दशमांश के एनवलप में डाल दिया और परमेश्वर को दशमांश के रूप में देने के लिए। लेकिन क्या मुझे एनवलप को जैसा है वैसे ही देना चाहिए? अगर आपने निर्णय लिया है कि आप परमेश्वर को देंगे जो कुछ आपने दशमांश के एनवलप में एकत्र किया है, तो फिर आपको उस एनवलप को दशमांश के रूप में ही देना चाहिए जैसा आपने निर्णय लिया है। आप इसे ना बदलें एक नए नोट के साथ।
You should do
जो कुछ आपने कहा है आपको वही करना चाहिए, और जिसे आपने देने को कहा है आपको वही करना चाहिए।
परंतु अगर आप ऐसा निर्णय लेते हैं कि आप परमेश्वर को नया नोट देंगे अपना दशमांश एकत्र करने से पहले, तो यह ठीक है कि आप उस नोट को अच्छे नए नोट में बदलें।
You know how you
ये आपके ऊपर है कि आप किस तरह से देने का निर्णय लेते हैं।
give a vowed prayer
जब आप संकल्प की प्रार्थना करते हैं, मान लीजिए आपने मन्नत माने कि आप सौ दिन की प्रार्थना करेंगे, तो फिर आपको अपने वादे को निभाना चाहिए।
to give 100. You should keep your promise. There is a time
लेकिन ऐसा भी समय होता है जहाँ आप नहीं निभा पाते हैं। उदाहरण के लिए मान लीजिए कोई मर गया, आपका कोई रिश्तेदार, या फिर आपको अपने गांव जाना है, कुछ इस तरह का हो जाता है।
die. Your some of your relatives have to go. Something like this happens. So you should, you know, make a vow.
इसलिए आपको इस तरह की मन्नत माननी चाहिए कि जब कुछ होगा जहां पर आपको एक दिन छोड़ना पड़ सकता है, तो फिर आप 101 दिन की प्रार्थना करेंगे।
So you have and
मेरा मतलब है कि आप 100 दिन प्रार्थना करेंगे, फिर एक दिन और अतिरिक्त प्रार्थना करेंगे।
my hometown
आप कहते हैं कि मैं अपने गांव में जाऊंगा और मैं और अधिक दिन प्रार्थना करूंगा। आपको इस तरह से मन्नत मांगनी चाहिए और अधिक दिन प्रार्थना करनी चाहिए। इस तरह से आप अपनी मन्नत को नहीं तोड़ रहे हैं। अगर आप परमेश्वर से मन्नत माने कि मैं बिना किसी शर्त के सौ दिन प्रार्थना करूंगा, तो फिर आपको अपनी मन्नत को पूरा करना चाहिए, चाहे कुछ भी क्यों ना हो।
was novice belief.
जब मैं एक नया विश्वासी था, मैं इसे नहीं जानता था।
I made a vow to
मैंने मन्नत मानी कि मैं सौ दिन की प्रार्थना करूंगा अपनी पत्नी के साथ साथ मिलकर।
I prayed
मैंने नब्बे दिनों तक प्रार्थना की और अचानक से मेरी सांस की मृत्यु हो गई।
my mother I was in Seoul.
मैं सियोल में था और वो मोप्पो गांव में रहती थी।
In her town,
मैं कुछ नहीं कर सकता था, इसलिए मुझे अपनी पत्नी के साथ वहां जाना पड़ा और मैंने वहां पर प्रार्थनाएं की।
but I couldn't. But they were
लेकिन वहां दूसरे लोग भी थे क्योंकि वहां अंतिम संस्कार चल रहा था उस घर में,
so
इसलिए मैं अपनी प्रार्थनाओं में पुकार नहीं पाया।
so
हालांकि मैंने प्रार्थना की, लेकिन धीमी आवाज़ से मैंने प्रार्थना की। लगभग तीन दिनों तक मैंने वहां पर इस तरह से प्रार्थना की और वापस मैं सियोल आ गया।
pray
इसलिए मैंने 103 दिन प्रार्थना की, मैंने तीन दिन अतिरिक्त प्रार्थना की और 100 दिन की प्रार्थना को खत्म करने के बाद मुझे अच्छा महसूस नहीं हुआ।
extra three days.
इसलिए मैंने फिर से मन्नत मानी कि मैं फिर से 100 दिन की प्रार्थना करूंगा। इस तरह से मैंने टोटल 200 दिन की प्रार्थना की। क्योंकि मैं नहीं जानता था कि मन्नत कैसे माननी है, इसलिए मुझे ऐसा करना पड़ा।
Since I didn't
अगर मुझे पता होता कि कैसे मन्नत माननी है तो मैं इस तरह से प्रार्थना करता कि pita parmeshwer, मैं सौ दिन की प्रार्थना करूंगा, लेकिन अगर कुछ हो जाता है जहां मैं निरंतर प्रार्थना ना कर सकूं, तो फिर मैं और अतिरिक्त दिन बाद में प्रार्थना करूंगा।
I will pray more extra breaking your
तो फिर यहाँ पर आप अपनी मन्नत को नहीं तोड़ रहे हैं।
but even
परंतु यद्यपि वो जिनके पास नियमित आमदनी नहीं है, उन्हें आमदनी अलग स्रोतों से मिल सकती है।
from earned
हो सकता है वो केवल कैश की ही आमदनी ना हो, वरन वो आमदनी कोई आपको खाना खिला रहा है या फिर कोई उपहार दे रहा है, उस तरीके से आ सकती है।
Or
इस मामले में बेहतर यह है कि महीने में आप उसे गिने और दशमांश दें। लेकिन अगर किसी व्यक्ति की किसी दूसरे प्रकार की कोई आमदनी नहीं है तो फिर वह आमदनी जैसी ही उसे मिलती है, उसी का दशमांश दे सकता है। सातवां पहलू दशमांश देने का यह है कि हम अपनी आमदनी में से दशमांश को दूसरे खर्चों से पहले ही अलग करें। कुछ विशेष मामलों में हम थोड़ा सा बाद में दे सकते हैं, लेकिन आधारित तौर पर हमें दशमांश अपनी कुल आमदनी में से देना चाहिए। ये उचित है कि हम सबसे पहले अपनी आमदनी से दशमांश दें और उसके बाद खर्चों के अनुसार ही बचे हुए से खर्चा करें। यदि जैसे ही हमें आमदनी मिलती है वैसे ही दशमांश को अलग कर दें तो ऐसी स्थिति से हम बच सकते हैं जहाँ पर हम दशमांश नहीं दे पा रहे क्योंकि हमारे पास कोई पैसा नहीं है।
Some people say, you know, because they are farmers or because they run a business, after they pay their employees,
कुछ लोग कहते हैं क्योंकि वो किसान हैं या क्योंकि वो व्यापार करते हैं, इसीलिए कर्मचारियों को देने के बाद और अपने टैक्स को देने के बाद उनकी आमदनी में घाटा हो गया है और इसीलिए वो दशमांश नहीं दे पा रहे हैं।
no income. Where did they get during the
परंतु अगर उनके पास इस तरह के घाटे की वजह से कोई आमदनी नहीं है, स्कूल में जब मैं प्राथमिक कक्षा में था, मध्य कक्षा में था और फिर हाई स्कूल में था, माता-पिता ने मुझसे कहा कि वो मुश्किल में थे उन सालों के दौरान।
Parents told me they said they got nothing.
उन्होंने कहा कि उन्होंने यद्यपि परिश्रम पूर्वक खेतों में काम किया साल भर में, लेकिन उन्हें कुछ भी प्राप्त नहीं हुआ।
All year long. They said so, and I,
उन्होंने ऐसा कहा और मैंने उन पर विश्वास भी किया कि ओह, वो मुश्किल में हैं इस बार फिर से।
ah, they are in the this year. I came to they send
लेकिन बाद में मुझे पता चला कि वो कैसे अपने बच्चे को स्कूल भेज पाए और कैसे तमाम खर्चों को वो दे पाए।
and provide them all the expenses. They had income.
उनके पास आमदनी थी, इसीलिए वो अपने बच्चों को तमाम चीज़ों को दे पाए।
Why they what they would
लेकिन उन्होंने अपनी आमदनी से जो कुछ खर्चना था उसे अलग कर दिया। फिर उन्होंने कहा कि वो मुश्किल में थे।
There are still, you know, such farmers.
ऐसे भी अभी भी किसान हैं, वो कहते हैं कि वो मुश्किल में हैं, यहाँ तक कि वो पूरी साल भर परिश्रम से काम करते हैं,
They run their cars and
लेकिन वो अपनी कार चलाते हैं, नए रेफ्रिजरेटर खरीदते हैं, नई टीवी खरीदते हैं और इस तरह की चीज़ें।
how can
अगर वो कुछ भी ना कमाएँ तो कैसे इस तरह की चीज़ें वो खरीद सकते हैं?
if we get
यदि हम लोन लेते हैं अपने जीवन निर्वाह करने के लिए या फिर कोई व्यक्तिगत व्यापार करने के लिए या फिर घर खरीदने के लिए, तो ये उचित है कि हम उसे अपनी आमदनी समझें, क्योंकि यह हमारी आमदनी है जिसे हम अपनी इच्छा अनुसार खर्च कर रहे हैं, चाहे वो व्यापार के लिए है या घर खरीदने के लिए है।
conduct business or as our income.
यदि हमारे पास विश्वास है तो चाहे हमने लोन लिया हो या फिर कमाया हो, सबसे पहले हम दशमांश देंगे तो परमेश्वर हमें सुरक्षा देगा।
There won't Any problems,
और फिर कोई समस्या नहीं होगी और हम संपन्न होगी।
rules of the spirit.
ये आत्मिक क्षेत्र के नियम हैं।
God promised us that
परमेश्वर ने हमसे प्रतिज्ञा की है कि वो हमें आशीष देगा और हमारे भंडारों को वो उभारेगा यदि हम दशमांश देते हैं।
storehouse overflow. Realize that
हमें इसे एहसास करना है कि अगर हम ये सोचते हैं कि हम बाद में दशमांश देंगे, पहले अपने ऊपर खर्चने के बाद, तो हम आशीष नहीं पाएंगे क्योंकि हमारे पास कंजूसी हृदय है।
we will give the
यदि हम ये सोचते हैं कि हम दशमांश बाद में देते हैं, इसका मतलब यह है कि हम तब देंगे अगर सब कुछ ठीक रहा, और हम नहीं देंगे अगर सब कुछ ठीक नहीं चला तो।
give it Therefore, I hope first
इसीलिए मुझे आशा है कि आप सबसे पहले परमेश्वर को देंगे जो उससे संबंध रखता है और उसे अपने लिए कड़ा नियम बनाएंगे।
you may have some case
और ऐसे मामले हो सकते हैं जहां पर आप सबसे पहले दशमांश ना दे सकें। आप में से कुछों ने ऐसी स्थितियों के बारे में प्रश्न पूछे होंगे जहां पर आपने लोन प्राप्त किया। मैंने लोन लिया घर खरीदने के लिए, लेकिन मुझे केवल वही धनराशि मिली जो मुझे ज़रूरी थी।
but I what should I do?
अब मैं क्या करूं? मैंने ट्यूशन फीस के लिए लोन लिया और मैंने बिल्कुल वही धनराशि का लोन लिया जो मुझे देना था। अगर मैं दशमांश दूंगा तो मैं ट्यूशन की फीस नहीं दे पाऊंगा। अब मैं क्या करूं? लेकिन आप इस घड़ी में इस प्रश्न के उत्तर के बारे में सोचिए। मान लीजिए आपने लोन लिया अपने ट्यूशन के लिए, और अब क्या लोन के अलावा आपकी कोई आमदनी नहीं है?
Now, don't you have you have to make money?
आप जीवन निर्वाह के लिए पैसा कमाते हैं और आप काम कर सकते हैं, पैसा कमा सकते हैं, इसलिए आप उस लोन का दशमांश दे सकते हैं। यदि आपके पास वास्तविकता में परमेश्वर के लिए विश्वास और प्रेम है और अगर आप सचमुच सम्पूर्ण दशमांश देना चाहते हैं तो फिर आप अपना बेहतर करेंगे कि आप सबसे पहले अपना दशमांश दें। ऐसे मामले में जहां पर आप लोन लेते हैं
You may try to receive a little you need,
तो फिर जो आपको चाहिए आप उसे थोड़ा ज़्यादा लेने की कोशिश करें ताकि आप दशमांश भी दे सकें।
but
परंतु ऐसा हो सकता है कि यह हर क्षेत्र में संभव ना हो,
then
तो फिर आपके लिए यह बेहतर होगा कि आप पहले से ही उस समय के लिए अपनी योजना को उसके अनुसार बनाएं।
for example,
उदाहरण के लिए मान लीजिए आपने घर देखा जो आपको बहुत पसंद आया।
consulted a bank.
आपने एक बैंक से बातचीत की और आपने पाया कि आपको वह लोन की धनराशि इतनी पर्याप्त नहीं मिल पाएंगी कि आप दशमांश भी दे सकें।
This case, one of the following:
इस मामले में इनमें से कौन सा परमेश्वर की दृष्टि में ज़्यादा उचित होगा? पहला, मैं पहले घर खरीदूंगा और बाद में दशमांश दूंगा जब मेरे पास ज़्यादा होगा।
buy the house or give some, I will save buy the house,
दूसरा, मैं थोड़ा और पैसा बचाऊंगा और बाद में घर खरीदूंगा जब मैं उचित दशमांश भी दे सकूं।
give the tithe.
यदि हम अपनी स्वार्थीपन इच्छा से जल्दी करें तो हम संपन्न नहीं हो सकते। जब हम प्रार्थना करें और दशमांश देने की इच्छा के साथ तैयारी करें तो परमेश्वर बेहतर मार्ग में हमारी अगुवाई करेगा। मान लीजिए आप घर खरीदना चाहते हैं या फिर एक नया व्यापार आपको चलाना है।
Let's say you want to buy the house,
मान लीजिए बैंक से आपने लोन लिया और अब
so you get a loan from a bank. Now, it's tithe.
आप इसे दशमांश नहीं दे पा रहे हैं, इसलिए आप दशमांश नहीं देते।
Give the tithe from it. So you don't give tithe.
But when you
परंतु जब आपकी आमदनी शुरू हो जाएगी तो फिर आप अपने लोन का पैसा चुकाएँगे, है कि नहीं?
pay for your set apart
तो फिर आपको सबसे पहले अपना दशमांश अलग करना चाहिए। मेरा मतलब है सबसे पहले अपना दशमांश और फिर अपना लोन चुकाना चाहिए।
loan, tithe later.
ये है बाद में दशमांश देना, ये ठीक है।
Well,
आप मुझे अच्छे से समझ रहे हैं?
help you give the whole tithe.
आपकी मदद करने के लिए आप सम्पूर्ण दशमांश दे सके, क्योंकि परमेश्वर हमसे कह रहा है कि सम्पूर्ण दशमांश हमें देना है।
Give detail
इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि बड़े विस्तार पूर्वक इस तरह से कैसे हमें सम्पूर्ण दशमांश देना है।
Was a new believer
यहाँ तक कि जब मैं एक नया विश्वासी था तो एक ऐसा भी समय था जब मुझे मन्नत माननी थी कि मैं चर्च निर्माण के लिए भेंटें दूँ, और मैंने एक बड़ी धनराशि की मन्नत मानी।
to make a vow, but I was not in. In fact,
मेरी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, जबकि मेरे ऊपर एक बहुत बड़ी धनराशि का कर्ज भी था।
get a loan to give that.
इसीलिए उस धनराशि को जो भेंटों के तौर पर मुझे देनी थी, मैंने उसके लिए लोन लिया।
Give one
यदि मैंने एक मिलियन वॉन के लिए मन्नत मानी है तो मैं एक मिलियन से कहीं ज़्यादा लोन दूँगा कि मैं दशमांश भी दे सकूँ।
first tithe,
इसलिए सबसे पहले मैंने दशमांश अलग किया और फिर मैंने जो कुछ वादा किया था परमेश्वर को देने के लिए, फिर उसे दिया।
tithe first, and then since I about having to
क्योंकि मुझे पता चल गया था कि दशमांश देना क्या है, इसलिए मैंने हमेशा से पूरी तरह से और उचित तौर पर दिया है।
a loan,
लेकिन क्योंकि मैंने लोन लिया कि मैं अपना दशमांश दे सकूँ, क्या मुझे कोई और अधिक मुश्किलें हुई? बिल्कुल भी नहीं।
protected and guaranteed,
मैं हमेशा से सुरक्षित रहा हूँ, परमेश्वर के द्वारा निश्चित किया गया हूँ, इसलिए मैं आशीषित हूँ जैसे कि मैं आज हूँ।
and I don't calculate my
और मैं अपना दशमांश नहीं गिनता, क्योंकि मैं पर्याप्त से भी कहीं ज़्यादा देता हूँ। मैं तीसवां और चालीसवां अंश देता हूँ।
I always give
जो गिफ्ट्स मुझे मिलते हैं मैं उन्हें नहीं गिनता, क्योंकि मैं पर्याप्त से भी ज़्यादा देता हूँ, और परमेश्वर भी मुझे पर्याप्त से ज़्यादा देते हैं। कुछ नए विश्वासी कहते हैं कि सीनियर पास्टर जो मानविन सेंट्रल चर्च के पास्टर है, वो पैसे और समय के बारे में बहुत बात करते हैं।
even if
लेकिन अगर आप पर्याप्त भेंटें और दशमांश इस कलीसिया को दें भी, इसका मतलब यह नहीं कि मेरी सैलरी बढ़ जाएगी।
does not
इस कलीसिया की शुरुआत ही से जो कुछ भी इस कलीसिया ने मेरे सामने पेशगी रखी है, मैंने कभी भी उसे ग्रहण नहीं किया है।
this a church
एक कलीसिया अपने सेवा करने वाले पास्टर्स को वेतन देती है और फिर पास्टर्स के जनरल जो खर्चे होते, आम खर्चों के लिए भी पैसा देती है।
and
लेकिन मैंने आज के दिन तक उसे कभी भी नहीं लिया है, क्योंकि मैंने उन्हें कभी भी नहीं लिया है। इसलिए मैं कह सकता हूँ कि मेरी आमदनी नहीं बढ़ेगी, चाहे आप मुझे और भी अधिक दशमांश और भेंटें दें।
can say I and even if more tithes and offerings,
आप मुझे कृपया गलत ना समझें। मैं आपको ये इसीलिए कह रहा हूँ कि आपकी मदद हो कि आप आशीषें पाएं, बेहतर स्वर्ग में जाएं। ये कितना बुरा है अगर आप बेहतर स्वर्ग में ना जा सकें, यद्यपि आप अपने कामों में विश्वास योग्य भी क्यों ना हो।
duty.
Even though
यदि हम बाद में दें, लेकिन अगर हम दशमांश ही दें तो परमेश्वर ये नहीं कहेगा कि यह पाप है, क्योंकि वह हमारे हृदय को जानता है। लेकिन मेरे मामले में जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी देने की मैं कोशिश करता हूँ, क्योंकि यह मेरी पहली प्राथमिकता है कि मैं दशमांश को अलग रखूँ।
ashamed before
मुझे दुख होता था, परमेश्वर के सामने शर्म आती थी कि मुझे परमेश्वर को देरी से देना पड़ रहा है।
I will continue to
अगले सत्र में निरंतर मैं आपको बताऊँगा वो बातें जो दशमांश के बारे में आपको पता होनी चाहिए।
some of our church members
हमारे चर्च के कुछ सदस्य जिनका विश्वास अच्छा है,
have tend to
उनमें से कुछ के पास 10 से लेकर 20 या 30 कर्मचारी है।
employ.
उनमें से कुछों के पास तो 60 से भी ऊपर कर्मचारी है।
Give tithe for the
वो अपने कर्मचारियों का वेतन देने से पहले अपने व्यापार की आमदनी का दशमांश देते हैं
salary.
और फिर वह अपने वेतन से भी दशमांश देते हैं। मैं लगातार उन्हें इस तरह से देख रहा था।
Of course,
हालाँकि और भी ऐसे दूसरे सदस्य हैं जो और भी बड़े आकार का व्यापार चलाते हैं, लेकिन
but they are giving
वो अपनी कंपनी का भी दशमांश दे रहे हैं। मैं लगातार उन्हें देख रहा था कि किस तरह की आशीषें परमेश्वर उन्हें देगा।
gives to them. They are nothing.
वो कुछ भी नहीं है, परमेश्वर अद्भुत आशीषें उन्हें दे रहा है।
Higher revenue of
उनकी कंपनी का पूरा का पूरा रेवेन्यू वो बढ़ गया है और कर्मचारी भी आशीषें प्राप्त कर रहे हैं।
when people come to me
लोग मेरे पास आते हैं इसके विषय में पूछने के लिए।
to do
मैं उनके विश्वास के अनुसार उन्हें करने को कहता हूँ।
if they have give tithe
यदि उनके पास विश्वास है तो फिर वह अपनी कंपनी का भी दशमांश देंगे और वो व्यक्तिगत दशमांश भी अपना देंगे।
their in then I saw
और फिर जिन्होंने अपना विश्वास दिखाया, मैंने देखा कि उन्होंने अपनी कंपनी के रेवेन्यू में बड़ी वृद्धि का अनुभव किया है और उनके कर्मचारी भी अपने वेतन में वृद्धि प्राप्त कर रहे हैं।
experience great increased income.
मसीह में प्रिय भाई और बहनों, संयुक्त राष्ट्र में एक ऐसा व्यक्ति था जिसका नाम एल्बर्ट अलेक्जेंड्रो था।
United States there was Alexander. After his due to
जब उसका व्यापार आर्थिक मुश्किलों की वजह से असफल हो गया था, उसके ऊपर एक सौ हजार डॉलर का कर्ज आ चुका था।
made up his mind.
फिर उसने अपना मन बनाया कि वह दशमांश देगा।
Well, it was a huge amount.
ये एक बड़ी धनराशि थी उन दिनों में।
100 no
आज भी जब हम एक सौ का बिल इस्तेमाल करते हैं तो लोगों को हैरानी होती है।
when he got a
जब उसने दशमांश देने के लिए लोन लिया तो उसके कर्मचारी आकर उसे कहने लगे कि आपको सबसे पहले कर्ज वापस चुकाना है, आप क्या कर रहे हैं?
what I
ये नैतिक तौर पर उचित नहीं है।
morally right.
फिर उसने उत्तर दिया,
Then he answered.
When I pay
जब मैं अपना कर्ज वापस चुकाता हूँ तो मेरा उद्देश्य ना केवल कर्ज को वापस चुकाना है, वरन सबसे पहले वह चुकाना है जो मैंने लूटा हुआ है।
my principle dollar. When
जब उसके कर्मचारियों ने पूछा कि ऐसा कहने से आपका क्या अर्थ है, तो उसने मलाकी की किताब खोली और उन्हें उत्तर दिया।
he opened the
उसने कहा, मैं एक चोर हूँ जिसने परमेश्वर को लूटा है।
he said, I'm a thief. Important to
ये जरूरी है कि मैं अपना कर्ज चुकाऊं, लेकिन क्या इससे ज्यादा जरूरी यह नहीं कि मैं उससे पहले चुकाऊं जो मैंने चुराया है?
important to eventually other company
और आखिरकार जब बहुत सारी दूसरी कंपनियाँ आर्थिक संकट की वजह से खत्म हो गई, लेकिन उसकी कंपनी असफल नहीं हुई।
very wealthy,
वो एक बहुत ही संपन्न व्यक्ति बन गया जिसकी दवा बहुत जानी मानी है, जिसका नाम मेंथोलेटिन है।
Mentholatum. The secret of
उसके व्यापार की सफलता का भेद यह था कि जब उसका व्यापार असफल हो गया था, उसने परमेश्वर के वचन में उसका समाधान प्राप्त किया। उसने एहसास किया क्या कारण था कि उसके पास समस्या थी और क्यों वो आशीष प्राप्त नहीं कर पा रहा था। उसका कारण यह था कि उसने दशमांश न देने की वजह से परमेश्वर को लूटा। इस बात का एहसास करने के बाद उसने परमेश्वर के वचन का अभ्यास किया, वास्तविकता को नजरअंदाज करते हुए। और फिर क्या हुआ? यद्यपि उसके व्यापार के लिए ठीक होना यह असंभव था, लेकिन तो भी वह संभव हो गया।
business to
आप सब आत्मिक क्षेत्र के इस नियम को बहुत अच्छे से जानते हैं। मुझे आशा है कि विश्वास के साथ आप इसका अभ्यास करेंगे और जीवित परमेश्वर के कार्यों का अनुभव करेंगे। आप सम्पूर्ण दशमांश परमेश्वर के भंडार में लाने पाएं, ताकि आप अपनी तमाम समस्याओं के समाधान और उत्तर प्राप्त कर सकें और आशीष प्राप्त करें। हमारे प्रभु yeshu masih के नाम से मैं प्रार्थना करता हूँ।